जहिन आईए अब हम लोग जैसे प्रिवेस वीडियो में सीवीसी सेंटरल विजलांस कमिशन के ठीक है पूरे के पूरे किस प्रकार से यह कारे करती है किस प्रकार से इसका करप्शन को प्रिवेंट करने का जो फंक्शन है उसके बारे में जाना किस प्रकार से इसकी 1964 में इस्टैब्लिस्मेंट होती है और फिर तूथ हो यंट्री में इसे जो है सेट्रेटरी बड़ी के तौर पर एक प्रकार से पहचान जो है सरकार जो है कि सकते हैं कि बनाती है अब जो हम लोग सेंटर वेजलांस कमिशन के कम पोजीशन ठीक है इसके अंतरगत कितने मेंबर किस प्रकार से चेर्मैन होते हैं और इसकी निवती कौन करते हैं इन तमाम चीज़ों के बारे में जानेंगे और साथ-साथ यह जानेंगे कि इन्हें किन-किन ग्राउंड पर जो है इन्हें इनके पत्से ब्रखास्त किया जा सकता है और सैलरी और अलॉइंस के बारे में कमिशनर होते हैं ठीक है एक चेर्मैन और दो कमिशनर मतलब तीन मेंबर किया बढ़ी होती है ठीक है अपॉंटेट भाई परसीडेंट और यह परसीडेंट के गवारा अपॉंट किया जाते हैं लेकिन एक कमिटी होती है उस कमीटी के रिकमेंडेशन की अनुसार जो है उन्त्रकत प्रद्धानमंत्री Papa ऌनिस्ट्य एर ओमिनेस्ट्रियमंत्री और साथ साथ लीडgende और अफ ऑपोजिशन ऑफ लोग सभां फिर समय हुमारा ठीक है उस लोग सभा के जो लीडिर अप धिब पॉजिशन होते हैं ग्रिह मंत्री और प्रधान मंत्री इन तीन जो है कमिटी के त्वारा फैसला लिया जाता है कि किनों Cenohlr वीज़ लेंज कमिशन के जो है चेयरमेन के पतपर निउक्त करना है और किन्हें जो है जो है जो है मेंबर के तौर मतलब कमिशनर के तौर पर किनकी नियुक्ति करनी है और यह तीनों मेंबर जो है अपने रिकमेंडेशन जो है राष्टपती को सेंड करते हैं और राष्टपती फिर इनकी जो है अपोइंटमेंट करते हैं ठीक है राष्टपती के द्वारा इनकी न्युक्ति की जाती है टॉम अगर तो यह चार साल के लिए इनकी अपोइंटमेंट की जाती है फोर यह के लिए तिल 65 65 सालों तक ठीक है और नौट एलिजिबल टुफर्दर इंप्राइमेंट इन सेंटर और स्टेट गबमेंट 65 यह के बाद यह नहीं जो है सेंटर कि कह सकते हैं कि कोई भी मतलब द्वी आतिया इनगी ओन्री नहीं की जाता है वैसा इसली किया आता है ताकि अपनी काम को मुणší अफ्री ट्रांस पैरेंश के साथ कर सके है क्ट ताकि इनहीं एक प्रकार के सकते हैं कि ऐसा मतलु बढूँद कुछ भूब नहीं का सर्विस नहीं किया जाता है थाकि जिस भी जो कारे को कर रहे हैं उसे पूरी एकदम नीट्रल और निस्पक्षता के साथ करें कोई भाविश्यक का जो कह सकते हैं प्रिभिलिज देखकर बरतमान के कारें प्रभावित ना हो इसके लिए यह सेफगार्ड मेजर्स और कह सकते हैं कि प्र आगे हैं रिमूबल, अब तो हम इनके निपती और इनके अपोईंटमेंटर के बारे में देखिए अब किस-کिस प्य पिहाब पर किस और किस अग्रावंड पे इन्हें इनकी पन से बरखास्त किया जाता है ठीक है, किया जा सकता है, या फिर इनके पन से हाटाया जा सकता है इन्हें remove किया जा सकता है, उसके बारे में जानेंगे, सबसे पहला है adjust and insolvent, insolvent मतलब दिवालिया यहां, पर दिवालिया बहुत sense में होता है, कि अगर यह adjust and insolvent अगर घोशित हो जाते हैं, उस प्रस्थिती में इन्हें, इनके पद से परखास्त कर दिया जाता है, दोसरा है convicted for an offense, किसी भी offense के लिए, किसी भी simple से कोई crime हो, या कोई भी चीज के लिए, अगर कोट के द्वारा इन्हें सजा सुना दी जायती है, अगर आपके या किसी भी विक्ति के पक्चि में, ठीक है, अगर वो दोसी करार दी दिया जाता है, न्यालई के द्वारा, तो वो Outsite the office, जब या office में होते हैं, मतलब 65 years तक, और 4 years जब वो अपने कारेकाल में होते हैं, मतलब ये जब अपने duties को कर रहे होते हैं, उस वक्त कीजिसे ही बाहरी कारे को ये हाथ में नहीं लेंगे, एक प्रकार से कहने का मतलब है, कि कोई भी जब आप सरकारी कारे को कर रहे ह होते हैं तो कोई आप अधर एक्टिविटीज में फोकस नहीं करना चाहिए क्योंकि जिस कारे को कर रहे हैं फिर उसमें आपका ध्यान नहीं नहीं रहेगा या फिर आप अधिक हो जाएंगे पैसा मोनेटरी टर्म में या किसी भी इंप्लाइमेंट आप नहीं कर सकते मतलब आप अगर गौवर्मेंट आपको धनका दे रहे हैं गौवर्मेंट जॉब में हैं तो इन डैट केस वह भी इतने बड़े पतपर जब आप यहां दोनों जगह बठ रहा है और क्या पता कि आप जिसके यहां पेड इंप्लाइं हैं उसके कुछ फेवर में आप डिसीजन हैं ले रहे हों बैटके तो इन तमाम जो है ना कॉन्फिक्ट ऑफ इंट्रेस्ट से बचने के लिए ऑफिस ऑफ प्रॉफिट की प्राबधान क ट्यूटीज के बाहर अगर कहीं भी अगर आप पीड इंप्लाइमेंट में पाई जाते हैं तो इस ग्राउन पे आपको आपके पत से रिमूब किया जा सकता है आगे है अनफिट टू कंटिन्यू इन ओफिस रिजन फूर इंफिर्मिटी ऑफ माइन बड़ी कहने का मतलब है या शरीर आपकी ठीक है आपका सहाइता नहीं कर रहा है उस प्रस्थिती में अगर आप अनफिट है फिसिकली मेंटली ठीक है इन डैट केस जो है आपको आपके पत से रिमूब किया जा सकते हैं जो सी बीसी के चेर्मैन और उनके मेंबर को आगे है एक्वाइट सच फिनें दे खाती ती इस शिर्फ वही आपको लेना है अगर कोई आपको स्वेख्षा से भी दे रहा है कि चलिये हम आपको गेहने देते है को ज्यूलरी देदेते हैं या फिर आपको हम बॉंगलोग गिफ्ट कर देते हैं, आपको कार गिफ्ट कर देते हैं, वह आपको accept नहीं करना चाहिए, यह सब जो जब government employee होते हैं, जब उनकी training बगिरा होती है, उस वक्त उसे बताया जाता है, ठीक है, तो उस प्रस्थिती में, जब कोई भी financial या आर्थिक लाव, आप सरकार के अपेक्षा, मतलब सरकार जो salary देती है, उसके अलावा, आप कहीं से भी अगर आर्थिक लाव प्राप्त करते हैं, तो वह एक प्रकार से घूस माना जाता है, और यह commission ही है कि घूस को prevent करना है, corruption को रूपना है, और उसी के member अगर घूस लेने लिगे, प्रतिक पूरी के पूरी तरह से आप जिस कारे को कर रहे हैं, आपके decision को वह impact कर सकता है, उसे influence कर सकता है, is that clear? Now, the president can remove the CVC on the ground of misbehavior or incapacity, देखो, दो ground और बताया गया, एक है misbehavior or incapacity, ठीक है, लेकिन इस दो ground पे तभी, जो है, उन्हें उनके पस से हटाया जा सकता है, जब रास्टपती जो है, उन लगे कि हाँ, इस misbehavior or incapacity के आधार पर किसी बेक्ति को, मतलब जो CVC के member है, commissioner है, या फिर chairman है, उन्हें उनके पस से remove कर दिया जा, इस प्रस्तिती में, सबसे पहले हुआ, सुप्रीम कोट को, जो है, एक inquiry करने के लिए बोलते हैं, और सुप्री have और incapacity का जो अधार है, इन्हें remove करने का, वो जो है, पहले सुप्रीम कोट के inquiry से होकर गुजरना होता है, इसके बाद है, इन्हें remove किया जा सकता है, आगे है, देखो, एक चीज है कि salary, alliances और conditions, जो term condition हो गया, salary हो गया, alliances हो गया, ये सब किसके बरावर होता है, तो UPSC के जो alliances, box, privilege, ठीक है, और ठीक उसी प्रकार, जो कह सकते हैं, CBC के जो chairman होगे, दोनों का समनांतर होगा, parallel होगा, अब बात करते हैं कि, जो CBC के जो member होते हैं, जो other commissioner होते हैं, वो ठीक, UPSC के जो other member होते हैं, ठीक है, उनके वो बरावर होगा, जितनी salary, एक UPSC के member को alliances, box, privilege मिलते ह है, ठीक उतनी salary, box, privilege, जो है, पूरी के पूरे, कह सकते हैं, CBC के other commissioner को मिलते हैं, ठीक है, तो chairman equal to chairman and member equal to member, ठीक है, यह clear होगे, पूरे के पूरे की central vigilance commission का composition क्या है, कितने term के लिए, मतलब term year के लिए, यह appoint किये जाते हैं, कि इनके द्वारा इनकी appointment होती है, किस-किस ground पे इन के salary analysis बगेरा, पूरी के पूरी चीज निर्धारित किये जाते हैं, लेकिन एक चीज इसमें और है, कि जो भी salary analysis, एक बार appointment के दौरा निर्धारित कर दी जाती है, उसे भी, उसे जो है, बीच में, मिटम में, कभी भी जो है, उसे ना घटाया जा सकता है, ठीक, और एक प्रक कोई मंत्राला है, कोई department है, मिनिस्ट्री का, उसी पी corruption कह सकते हैं कि charges लगा हुआ है, central vigilance commission जो है, उसी के department में छापा मार रही है, और वो बोल दे कि भाई, तुम्हें हमारी उपर चापा मारा है, अब तुम्हारा हम salary cut कर लेंगे, तुम्हारा alliances रोक लेंगे, ठीक है, तो यह सब नहीं हो सकता, एक बार जो salary box privilege alliances निर्धारित कर दिये जाते हैं, उसे कभी भी सरकार जल्दी बदल नहीं सकती, यह जो है, हाँ, शुरुवात में ही निर्धारित कर दिया जाए कि आपको इतना salary दिया जाएगा, लेकिन एक बार जब fix कर दिया जाता है, जब appoint कर लि duties और इनके कारे करने के तरीके आखरिया किस प्रकार से कारे करते हैं, इन तवाम चीजों के बारे में जाने हैं, is that clear, so that's all, and अब हम इसे यहीं संबब करते हैं, if you are the first time on my channel, then like it, share it, as well as subscribe it, also please the bell icon, and if there were any queries, comment, suggestion, advice, you may comment in the comment box, thank you once again, have a great day.